लोखंडे का हस्बैंड होने का घमंड है, कोयले की खदान का भी घमंड है, क्योंकि बहुत मेहनत से मैंने दोनों चीज़ें कमाई है। बट जब एक स्थिति होती है, देखिए जब दो लोगों का झगड़ा होता है ना, तो उस टाइम आप उम्मीद मत करिए कि वो दोनों एक दूसरे से फूल और प्यार की बातें करेंगे। वो दोनों, एक आदमी मुझे भी खड़े होकर बोल रहा है कि तुझे मैं यहाँ से बाहर भेजूंगा, जब वो बोलता है ना तो मैं भी उसको ये बोलता हूँ शायद ये अरीना तेरा है, तू इसको बहुत अच्छे से कर सकता है, मेरे पास ये सब कुछ नहीं है, फिर भी मैं तेरे सामने यहाँ खड़ा हूँ, लेकिन अगर यहाँ के, क्योंकि ये तेरा है और तू मुझे ये जो ऐसे कर रहा है ना, तो यहाँ के बाहर की दुनिया में मेरे पास भी उतना पावर है कि मैं ऐसी बहुत चीज़ें तेरी नेटवर्थ के 200 लोगों को मैं भी रख सकता हूँ, टैलेंट के नहीं। मैंने हमेशा उसकी टैलेंट की इज्जत की है, कितना भी कभी हमारा रिलेशन खराब हुआ उस दिन भी उसने स्टैंड अप परफॉर्म किया, मैं ये मुझसे, अ, थोड़े उसमें था एयर में पूरा वहाँ पे, लेकिन मैं उसके पास जाके उसको बोल के आया कि मैं तेरे आर्ट फॉर्म की हमेशा इज्जत करता हूँ, मैंने हमेशा वो बात पर मैं खड़ा रहा हूँ, लेकिन अगर कोई मुझे ऐसे करेगा ना तो मुझे भी उसको कुछ बोलना पड़ेगा मैम, इसलिए बोलने की ये सब बातें होती है। लेकिन दो लोग जब झगड़े में, दो मैन हो चाहे दो विमेन होते हैं, दोनों बहुत स्टूप डाउन चले जाते हैं, तो वो सिर्फ एक स्टूप डाउन का पार्ट है, उससे मेरी पर्सनैलिटी को जज नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसके अलावा मैं क्या हूं मैंने वो बहुत अच्छे से इस शो में और भी एस्पेक्ट्स को दिखाया है। तो अगर आप मेरा 100% पिक्चर देखेंगे तो वो शायद एक क्षण होगा जब मैंने अपना लूज करके बोला होगा, लेकिन जब मैं अपने सेंसेस में था मैंने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें भी की होंगी। तो मुझे प्लीज़ आप सारी चीज़ों में जज करें, सिर्फ एक चीज़ के बारे में जज ना करें, मेरा रिक्वेस्ट है।
Hi, congratulations to all of you.
Thank you ma'am.
Hina Kumawat from Film Window. मेरा सवाल अंकिता आपसे है, लेकिन अगर आप दोनों मनारा और अभिषेक आप भी कंट्रीब्यूट करना चाहे तो ज़रूर कीजिएगा। आपको एक शब्द अभिषेक ने बोला था पेल देने वाला, जिस पे आपने मोर्चा, मतलब महिला मोर्चा निकाल दिया था।
जी, जी,
आपके पति ने भी उस शब्द का इस्तेमाल कर दिया।
जी।
आप नॉमिनेशन में आ गई, उसके बाद मनारा के लिए बार डांसर लुंगी पकड़कर आगे निकल गई, जा जाकर उसकी गोद में बैठ। तो क्या आपको लगता है कि आपको कोई बोले तो आप मोर्चा निकाल दे और कोई दूसरी लड़की को बोले तो आप चुप बैठी रहे और उसमें कंट्रीब्यूट भी करें?
ऐसा है ना मैम, यहाँ पर बहुत लोग एक दूसरे को बहुत कुछ बोलते हैं। अभिषेक ने भी मेरे शादी पे और विक्की के कैरेक्टर पे, सॉरी विक्की नहीं, मेरे कैरेक्टर पे उंगली उठाई थी, ऐसे दिखाया, ऐसी तरीके से बात की थी जैसे कि मेरी शुगर डैडी हैं। तो बहुत चीज़ें हुई हैं, you know.
ये इन्होंने लिया था।
नहीं नहीं, ये इन्होंने बोला था तेरे से शादी क्यों की है लड़की, इन्होंने भी बोला।
वो तर क्योंकि क्योंकि आ, क्योंकि विक्की भाई ने मेरे को बोला था कि तेरे को कोई लड़की नहीं।
मैम तो क्या होता है ना, आज मनारा का जहाँ टॉपिक आता है, मैं आपको फ्रैंकली बताती हूँ क्या होता है। जब ईशा और मनारा लड़ रहे थे, मेरा अपना एक कुछ और मेरे दिमाग में चीज़ें चल रही थी और यहाँ पे हर कोई किसी ना किसी को कुछ ना कुछ बोलता रहता है। तो अगर मैं, मैंने सुनी थी, मैंने बार डांसर, बाकी मुझे नहीं पता, मैंने बार डांसर,
गोदी में जाकर बैठ जाइए, आपके शब्द थे अगर मैं गलत नहीं।
हाँ, तो क्योंकि मैं, मैं बोल रही हूँ बार डांसर की बात करी, अगर मुझे बोलना चाहिए,
और जा विकी के जाके सॉक्स सूंघ ले, समथिंग और चाट ले something
हाँ बोला होगा मैंने, I am sure. मेरे से, मैंने कल भी इनको बोला, जब सलमान सर ने मुझे रियलाइज कराया तो मैंने उनको सॉरी भी इस चीज़ के लिए बोला, and I really mean it. But the thing is ma'am, इतना कुछ हो रहा होता है ना एक दिन में। मनारा का एक वो रहा है मेरे साथ, बैक, मतलब एक बैक स्टोरी जिसमें मनारा ने बहुत चीज़ें बोली है मेरे बारे में, like I don't know if you have spoken about it
like what on your character.
No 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 please tell me
आपने
क्या
I
बोली होगी
बोला?
ever आपके फैंस भी है ना इधर?
बोलिए।
बिच।
मेरे फैंस कौन है? यहाँ।
होंगे ना I am sure हाँ
इनको
बिच बोला।
हाँ बिच बोला इन्होंने तो ये क्या
हाँ बोला है मैंने। बिच मैंने बोला कि आयशा ने आपको बोला था।
वो सब बता रहे हैं।
अरे
ये जब गुस्से में होंगी मेरे से मुनव्वर के साथ ही
ओके and anything else okay
लेकिन आपको दूसरों दूसरी
बात कर रही होंगी।
anything else ma'am please let me know
लड़की को बोलने का licence
but मैं आपको बता रही हूँ मैं मानती हूँ कि जब ये चीज़ें बात हुई और मैंने भी अगर कुछ बोली तो I really regretted क्योंकि मैं खुद ऐसी मैं हूँ वैसी एक औरत जो मैं इस चीज़ के लिए आज भी जब अभिषेक ने चीज़ बोली ना कि इसमें क्या हुआ दोस्त है मुझे वो चीज़ हर्ट हुई थी बट you know आई मैंने अच्छा उन्होंने कॉल आउट किया इस चीज़ को लेकिन येस मनारा के साथ जो भी हुआ आई रिग्रेटेड कि मैंने उस टाइम वो चीज़ क्यों नहीं बोली और मैंने खुद उस चीज़ को क्यों
अगर मैंने कुछ और बोला हो तो। Okay जी।
वो चीज़ क्लियर होगी क्यों बोल?
बोला और उस वजह से मैंने उनको सॉरी भी बोला लेकिन Mannara at the same time जब वो बुरा बोलने पे आती वो इतना बुरा बोलती हैं कि सच में ऐसा लगता है कि इसके मैटर में नहीं पड़ना चाहिए इसीलिए।
I never कैरेक्टर assassination
आपने किया है आयशा के बारे में किया है।
नहीं
आपकी बात हो रही है मैम आपकी बात हो रही है।
आयशा मेरे और मनारा मैं और मनारा यहाँ
अरे मेरे को
जी यही
बैठकर डिस्कस कर रहे
मेरे को
प्रॉब्लम है यार आपने
थे।
मत मार देना
ये
किया है
मैं
दूर से दे दो।
नहीं नहीं ब्रो सॉरी
मैं मैं बोलना चाहती हूँ मैं और मनारा यहाँ बैठे हुए थे इन्होंने आयशा के बारे में इतना बुरा बुरा बोला है और मैं इतना उसको
हाँ क्या?
आप रोक रही।
यस मैं उसको बोल रही थी मत बोल मनारा किसी का कैरेक्टर मत उठा कैरेक्टर मत उठा। तो अगले दिन जब ये होता है ना आप दिखाते हो कि आप बहुत classy हो।
No I just said I don't relate to people like that जो इस तरह आ जाते हैं।
वही मैं आप ये आपका दोगलापन दिखता है हिपोक्रेसी कि आप उन्हें तो मना कर रही हैं लेकिन आप
जी।
वही बट
खुद बोल रही हैं।
जी।
वही पर मैं वही बता रही हूँ वो मेरा गुस्सा था कहीं ना कहीं और मैंने इसलिए उसको मैंने मैं I am से yes ma'am लेकिन आप भी वही हैं आप मुझे मुझे लगता है कि ये मेरा एक वो चीज़ था जहाँ पे मैं खुद गुस्से में थी और
Choice of words choice of words sir ने बोला आप बहुत क्लासी बनते हैं बट आपकी चॉइस ऑफ़ वर्ड्स क्लासी नहीं है। सर ने बोला।
एक सवाल विक्की मेरा आपसे है आपने अंकिता के साथ अपने रिश्ते को इन्वेस्टमेंट बताया लेकिन आपने बताया था यानी आपने शादी की नेम और फेम के लिए अंकिता का हाथ पकड़ के बिग बॉस के घर तक आए मुख्य द्वार से अंदर आने के बाद तू कौन मैं कौन।
मैंने वो नहीं बताया था। नहीं, मैंने वो जो कहानी बताई थी उसमें कहीं एक वर्ड ऐसे आया
वो दो मिनट तरस जाती थी आपके साथ बैठने के लिए आपसे तारीफ के एक शब्द सुनने के लिए। आप विक्की भैया तो बन गए विक्की सैया नहीं बन पाए जो आप जिसकी वजह से आप आए थे राइट तो आपने बिजनेसमैन हैं आप रिश्तों में ना लेजर बुक बोलते हैं ना वो बही खाता वो लेकर बैठ जाते हैं। अगर विक्की भैया नहीं होते तो अंकिता सड़क पर होती विक्की भैया नहीं होते तो वो मूव ऑन नहीं हो पाती विक्की भैया नहीं होते तो शायद उनको कोई लड़का भी नहीं मिलता। तो अंकिता आप तो नहीं आप बोलते हैं ना कि देखो मेरी मैंने तुम्हारे लिए क्या किया फाइनेंशियल फाइनेंशियल मैंने फाइनेंशियली आपने क्या क्या किया मैं तुम्हारे साथ पाँच साल खड़ा रहा तो ये एक वही खाता है ना आपके रिश्तों का जो आपने पाँच साल से बनाया होगा।
ये मेरे शब्द नहीं है, पता नहीं। मतलब आप कॉन्टेक्स्ट में सजा के आप अपने अच्छे शब्दों से बोल रही हैं, लेकिन ये मेरे शब्द नहीं है जो आप कह रहे हैं। मैम मैम प्रैक्टिकल लाइफ में शायद हर कोई अपना एक बही खाता रखता होगा। शायद आज मैं इस मंच पे हूँ और जहाँ पे सारी ये बातें होती हैं। सबसे पहले मैं इन्वेस्टमेंट वाली बात पे सबसे पहले बोलना चाहता हूँ।
मैं एक मिनट अंकिता से पूरा कर लूं सवाल।
हाँ जी जी।
अंकिता आप तो सच्चे रिश्तों के लिए पवित्र रिश्ता के लिए जानी जाती हैं तो ये जो आपका रियल पवित्र रिश्ता या सॉरी इन्वेस्टमेंट का रिश्ता जो अब जहां से हम देख रहे हैं लग रहा है तो उसके बारे में क्योंकि दुनिया को ये लगता है क्योंकि हर जगह वही खाता एक जो है खुल जाता है।
नहीं नहीं ऐसा नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं ये कहना चाहती हूँ कि विकी ने जो भी मैं किया नहीं किया Apart from that I think Vicky एक ऐसा लड़का है मेरी ज़िंदगी में जिसने मुझे सच्चाई से प्यार किया, जितना मुझे किसी ने प्यार नहीं किया। मैं आपको बताना चाहती हूँ, क्योंकि उसने हर प्रॉब्लम जो मेरे इन पाँच छः साल में आई होगी ना, वो सपोर्ट नहीं था मेरा, वो मेरे आगे खड़ा था सब चीज़ें अपने ऊपर लेने के लिए। And that's what I believe. जो भी यहाँ चीज़ें ऐसी हो जाए, जैसे बोल रहे हैं ना कि आप 200 लड़के मेरे पास ये है, जो भी बोला था, गुस्से में आके इंसान कभी-कभी बोल जाता है। तो मैं यही मानती हूँ कि विक्की ने बोला जो कि गलत था, बिल्कुल मुझे भी हर्ट हुई है तब के तब, लेकिन I feel उसका वो इंटेंशन कभी नहीं था उस चीज़ को उस तरीके से रखने का इंटेंशन। लेकिन हाँ, हम इस घर में हैं, हमें वो छोटे-छोटे पॉइंट्स भी हर्ट कर जाते हैं। आज बहुत चीज़ें होती हैं जो मुझे चुभ जाती है, मैं रोने लगती हूँ, you know, कहीं ना कहीं मुझे बहुत हर्ट होती है, वो इतने टाइम का पाइलअप है। लेकिन इतना एक चीज़ जो सच्चाई है इस रिश्ते की कि प्यार बहुत है, ऐसा प्यार मुझे किसी लड़के ने आज तक नहीं किया। ये मेरा डेफिनेटली एक स्टेटमेंट होगा, क्योंकि जितना सैक्रिफाइस, जितना कॉम्प्रोमाइज, जितना प्यार उसने मुझे और मेरे परिवार को दिया, उतना किसी ने नहीं दिया। बस।
मेरा आंसर इन्होंने दे दिया
क्या बात है।
नहीं,
अब मुझे कुछ बोलने अच्छा सबसे आंसर वही होता है कि जो सामने वाला इंसान दे दे। मैं सच बोल रहा हूँ मैम, क्या दिखा क्या गया, ये आज शायद पहले दिन है जब ये पता चल रहा है कि शायद क्या, जब हम दोनों एक जिंदगी अपनी बस जी रहे थे, यहाँ पे जी रहे थे, बाहर भी जीते हैं, तब कुछ क्या होता है हमको नहीं पता चलता।
यस,
उस दिन शायद रोज अपडेटेड हो जाते हैं, यहाँ पे सौ दिन बाद अपडेटेड हो रहे हैं।
या शब्द थोड़े ऊपर नीचे कभी हो जाते हैं, बट इंटेंशन वाज not
तो मतलब सच में शब्द अगर उसकी चोट ज्यादा बड़ी होती है शब्दों की, तो चोट यहाँ पे कुछ भी नहीं है।
yes.
शायद शब्द बड़े हैं और चोट कुछ नहीं है, क्योंकि रिश्ता इतना ज्यादा बड़ा।
आप बाहर जाके भी हमें देखेंगे हैप्पी कपल।
मतलब हम हम दोनों ऐसे ही रहते हैं हमेशा, और हम दोनों सच में एक दोस्त की तरह ज्यादा रहते हैं, इसलिए इतना हक एक दूसरे को दे रखा है कि कुछ भी कर देते हैं तो एंजॉय कर लेते हैं।
Exact.
बट हाँ, कोई ऐसे इमोशन है जो उस टाइम पे ठेस हुए, और उतनी जल्दी हम इसको मेंडअप भी इसलिए कर लेते हैं क्योंकि हम दोनों का रिश्ता ज्यादा बड़ा है, शब्द हम लोग के लिए बहुत छोटे हैं, इसलिए हम कुछ भी बोलते रहते हैं। बट अगर किसी की भी फीलिंग एक दूसरे की हाथ हुई हो तो उसके लिए भी सॉरी, और किसी की हुई होगी तो प्लीज कोई नैरेटिव सेट मत करिए, थोड़ा टाइम दीजिए, अगली बार फिर ऐसे हंसते दिखेंगे ना तो सब भूल जाएंगे हम।
नमस्कार, मेरा नाम हरी है और मैं जूम से हूँ। हाय अंकिता।
Hi Hari,
आ, सबसे पहले बहुत बहुत बधाई आपको।
Thank you.
आ, मेरा सवाल विक्की भैया आपसे ही है। आ, आपको अंकिता के साथ झगड़े में ये कहते देखा गया, आपने कहा कि मैं बोल दूं क्या, अपना मुंह खोल दूं क्या। आखिर वो कौन सी बात है जो आप इस घर में नहीं बोल सकते, और अगर नहीं बोल सकते तो वो तो ये बात यहाँ पर आपने उठाई क्यों? अगर आप उठाया है तो आपको बताना पड़ेगा, क्योंकि ये बिग बॉस का घर जहां सब कुछ क्लियर है,
<laughs> पड़ेगा।
बोल दे बिक्कू, बोलना ही पड़ेगा।
अब तो बताओ, अब तो बता दो।
अब बताना पड़ेगा।
मैं सच सच में आ, ये शायद ऐसे ऐसे पहलू हैं जो सच्चाइयाँ
ये
आप बात घुमाइए मत, आपको बताना पड़ेगा वो बात।
मैं जो बात नहीं बताई जाती उसमें एक कॉन्टेक्स्ट बताया जाता है।
फिर आपको उठाना नहीं चाहिए था ये बात।
नहीं, मैंने देखिए क्या होता है, अगर वो मैंने निन्यानवे दिन पे उठाई तो शायद मैं उस पल इतना ज्यादा आहत फील कर रहा हूँ ना, तो शायद मेरे दिल से कोई ऐसी बात निकली। बट वो सच में एक बहुत पर्सनल जोन की चीजें जिसमें आप कई बार चीजें बोल देते हैं।
अब आपकी लाइफ पर्सनल रही नहीं है तो अब आप बता सकते हैं क्या हुआ है।
बट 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 अगर आप मुझे देख रहे हैं कि मैं फिर भी एक इंसान हूं, तो उस इंसान इंसान के लिए इस चीज को छोड़ के कुछ मत बोलिए। मैं इतना आपसे बात, अगर आप जितने इंसान हो मुझे उतना समझते हैं तो इतना कम से कम कर दीजिए, इतना।
बट अंकिता के फैंस ये जानना चाहते हैं आखिर क्या बात है। तो आपको पहले सोचना चाहिए था कि मैं ये नहीं बोलूं क्योंकि ये बोलना ही पड़ेगा।
वही तो मैं इंसान को इंसान समझ के माफ कर दीजिए, इतना ही कहूंगा।
आप, आप गलती मानते हैं कि आपने ये गलती की है? विक्की भैया आपने ये गलती की है ये मानते हैं?
मैं, मैं तो अभी नीचे जाके मैंने इनसे सॉरी बोला और, और ये चीज बोला नहीं है, ये दिखाई देगा because I am genuinely feeling it. क्योंकि आपको मानना पड़ेगा कि सौ दिन तक हम सिर्फ हम थे जो यहाँ से सब टेढ़ी बात ही करते हैं, यहाँ कोई अच्छी बात नहीं करता है। उस माहौल में शायद ये हुआ होगा, लेकिन पहली बार मुझे जेन्युइन लगा कि सारे सवाल एक उस इंसान से वही सवाल है, तो आज मुझे
सबने खड़ा किया।
लेकिन आपको जरा भी अंकिता के इमोशन या सेंटिमेंट्स का भी ख्याल नहीं है क्योंकि आप यहाँ बिल्कुल फेल हो गए।
समझ में आ रहा है कुछ गलती। हाँ नहीं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फेल हो गया होगा, तभी शायद ये सवाल मुझसे आ रहे होंगे। बट जिस त-, जिस समय आपको कोई एक, अ, सच्चाई समझ में आती है, आप उस तरह उसमें कैसे वर्क करते हैं, वो क्या आप इंसान है वो डिसाइड करता है। तो शायद सच्चाई आज सामने आई है, थोड़ा समय दे दीजिए एक इंसान को, सब वर्क हो जाएगा। मैं करने तैयार।
आ, मेरा दूसरा सवाल मनारा से है। मनारा, आपने आयशा को लेकर के बहुत सारे कमेंट्स किए, आयशा को लेकर के बहुत सारे कमेंट्स किए, like you know, I mean Munawar को आगे पीछे से देख, आगे से देख, और मुनव्वर की कैसी चीप चॉइस है, लाइक that, बहुत सारी बातें कही हैं।
Sorry? या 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 ओके जी
uh, आपको जब ईशा ने एक वर्ड बोल दिया कि वो मुनव्वर के, के लिए पत्ते साफ कर रही है, तो आपको बहुत बुरा लग गया।
जी।
It's like कि साडा कुत्ता कुत्ता और तोड़ा कुत्ता टॉमी।
तो आधा कुर्ता टॉमी। ओके, मैं आपको बताती हूँ, जब अगर आप आयशा की बात कर रहे हैं, जब मैंने बोला that she looks for compliments आगे पीछे घूम वूम के whatever, I really meant it कि मतलब उसके आसपास घूम के she looks for compliments, but उसका जो प्रोजेक्शन गया it was more of on the aesthetic part of.